आज हम लोग इस लेक्चर के अंदर सीखेंगे equivalent circuit of alternator, यानी कि अभी तक हमने जो भी आ, सीखा है, जैसे कि फॉर एग्जांपल इससे पीछे अगर मैं जाऊं तो मैंने alternator की वर्किंग सीख चुका हूं, मैंने आर्मेचर रिएक्शन सीख ली, हम लोगों ने देखा कि कितना ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, ये सब चीज़ें सीख चुके हैं, ईएमएफ की इक्वेशन सीख ली। नाउ वो जो ईएमएफ की इक्वेशन सीखी थी उसको आज एक सर्किट के रूप में कन्वर्ट करने का समय है। और बिल्कुल ऐसी equivalent circuit हमने ट्रांसफार्मर में भी सीखा था, डीसी मशीन में भी सीखा था। तो alternator का आज हम लोग इस लेक्चर के अंदर equivalent circuit सीखेंगे, देखेंगे किस तरीके से alternator का equivalent circuit बनाया जाता है। बहुत ही सिंपल है equivalent circuit alternator का as compare to other machines. चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ alternator की, तो alternator में जो भी चीज़ें अब तक हमने सीखी हैं, अगर मैं बात करूं कि सिंपली अगर हम मान के चलें कि हमारे पास एक alternator है जो कि जिसके अंदर फेज इंड्यूस होने वाला वोल्टेज ई पी है। अगर ई पी क्या है, फेज वोल्टेज उसके अंदर इंड्यूस हो रहा है, एंड हमें जो टर्मिनल पे वोल्टेज मिल रहा है विदाउट लोड, यानी कि एट नो लोड। अगर हम बात करते हैं नो लोड कंडीशन की, नो लोड कंडीशन में जो हमें टर्मिनल पे जो वोल्टेज मिलेगा वो वी पी टी मिलेगा, मैंने बता चुका था। और नो लोड कंडीशन में जो जनरेट होने वाला वोल्टेज, टर्मिनल पे मिलने वाला वोल्टेज वी पी टी और इंड्यूस होने वाला वोल्टेज ई पी, दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। ओके, now अगर हम बात करते हैं दूसरे केस की, यानी कि अगर लोड कर देते हैं, तो अगर हम लोग अपने ट्रांस alternator को लोड कर देते हैं तो ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में अगर हम लोग लोड करेंगे तो इसके जो टर्मिनल्स होंगे इनके अक्रॉस एक एल नाम से लोड लगा देता हूं मैं, ये लोडेड कंडीशन हो गई। एंड इन that case जो हमें वोल्टेज मिलेगा वो वी पी टी, जो टर्मिनल पे वोल्टेज मिलेगा वी पी टी, ठीक है, वी पी टी डैश कह देते हैं, ठीक है। ये जो वी पी टी डैश होगा ये कितना होगा, तो this one is, ये जो होगा तुम्हारा, ये आपका वी पी टी डैश, ये कितना होगा, ये आपका होगा ई पी, यानी कि फेज वोल्टेज जितना ईएमएफ इंड्यूस होगा at no load condition minus V drop, voltage drop due to load. Okay, यानी कि जब आप लोड लगा दोगे किसी भी alternator पे तो भाई उसके उस जब लोड लगाने पे क्या होगा, एक करंट फ्लो करने लगेगा आई ए, ठीक है। और ये जो करंट आई ए फ्लो करेगा इसकी वजह से क्या होगा कि वोल्टेज ड्रॉप होगा। अलग अलग तरीके के वोल्टेज ड्रॉप होंगे, पिछले लेक्चर मैंने ये चीज़ बताई थी, अभी दोबारा इसको कवर करूंगा कौन कौन से वोल्टेज ड्रॉप होते हैं, उन सबको जानेंगे, उन सब की वैल्यू कितनी होती है ये भी सीखेंगे। तो ठीक है, तो अभी देखते हैं पहले जहां तक कहानी चल रही है कि भाई नो लोड पे कोई लॉस नहीं था, जितना वोल्टेज इंड्यूस हुआ उतना ही तुम्हें मिल गया। लेकिन जब एक बार आपने लोड कर दिया तो जितना वोल्टेज इंड्यूस हुआ उतना आउटपुट में नहीं मिलेगा, बल्कि उससे कम मिलेगा। और कितना कम मिलेगा ये डिपेंड करेगा कितने उसके अंदर वोल्टेज ड्रॉप हो रहे हैं, ठीक है। तो नाउ आप जानते हैं कि कितने तरीके के वोल्टेज ड्रॉप होते हैं, ये वैसे मैंने पुराने लेक्चर में बताया था और इस लेक्चर में भी एक बार हल्का सा आपको रिमाइंड करा देता हूँ। तो V drop V drop due to load, ठीक है, ड्यू टू लोड यानी कि लोडिंग की वजह से कितने वोल्टेज ड्रॉप हो रहे हैं उसको देख लेते हैं। सबसे पहला अगर वोल्टेज ड्रॉप की बात करें तो वो armature winding voltage drop, armature armature की वाइंडिंग रेजिस्टेंस, आर्मेचर वाइंडिंग की जो रेजिस्टेंस होती है, जो रेजिस्टेंस होगी इसकी वजह से आर्मेचर वाइंडिंग रेजिस्टेंस वोल्टेज ड्रॉप, ठीक है। तो पहला कौन सा ड्रॉप है कि जो आर्मेचर वाइंडिंग आपने की हुई थी, आपने देखा था alternator में हमने क्या करा था, स्टेटर पे आर्मेचर वाइंडिंग की, उसमें जो वोल्टेज ड्रॉप होगा तो this one is the armature winding resistance, यानी कि वाइंडिंग का जो रेजिस्टेंस होता है, क्योंकि कॉपर वायर यूज कर रहे हो तो उसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा और वो रेजिस्टेंस जो होगा वो वोल्टेज ड्रॉप के रूप में आएगा। देखो अगर खास बात देखी जाए, कंपेयर करा जाए तो डीसी मशीन में भी सेम वोल्टेज ड्रॉप था और ट्रांसफार्मर में भी वोल्टेज ड्रॉप था due to winding, primary and secondary winding. तो ये जो वोल्टेज ड्रॉप है रेजिस्टेंस ऑफ वाइंडिंग, ये हमेशा ही रहेगा हर मशीन में, चाहे कोई भी मशीन तुम ले लो। तो ये कितना होगा, तो this one is the I A R A, ठीक है। अगर आर्मेचर करंट कितना आई ए है और रेजिस्टेंस जो आर्मेचर वाइंडिंग का आर ए है, तो ये हो गया I A R A. Second type का जो हम लोग वोल्टेज ड्रॉप की बात करते हैं वो है leakage flux drop, leakage leakage flux drop, ठीक है। और ये क्यों होगा, ये भाई इस वजह से होगा कि अगर मान लेते हैं हमारे पास कंडक्टर है यहाँ पे इस तरीके से, कंडक्टर के अंदर फ्लक्स जो बन रहा है वो फ्लक्स आर्मेचर वाइंडिंग के को तो लिंक कर रहा है, लेकिन जो फील्ड वाइंडिंग है उसको लिंक नहीं कर रहा है। तो इस तरीके का क्या होता है कि ऐसा फ्लक्स जो होता है जो एक वाइंडिंग को लिंक करे लेकिन दूसरी वाइंडिंग को लिंक ना करे, वो लीकेज फ्लक्स में काउंट होता है। मैंने ट्रांसफार्मर में भी आप लोगों को बताया था। तो लीकेज फ्लक्स की वजह से वोल्टेज ड्रॉप होगा, उसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो उसे हम रिप्रेजेंट करेंगे J I A X L, okay. L का मतलब हो गया यहाँ पे लीकेज। Now ये चीज मैं पहले ही बता चुका हूँ, क्योंकि ये फ्लक्स के लीकेज फ्लक्स है, तो जब भी फ्लक्स को हम लोग रिप्रेजेंट करना होता है तो उसे हम लोग क्या करते हैं, एक इंडक्टर की तरह रिप्रेजेंट करते हैं और एक्स एल से रिप्रेजेंट कह सकते हैं हम लोग रिएक्टेंस से रिप्रेजेंट करा जाता है, ठीक है। बात समझ में आ गई, तो एक्स एल हो गया। नाउ तीसरे तरीके का जो वोल्टेज ड्रॉप होगा वो होगा armature reaction drop, armature armature reaction drop, ठीक है, आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप, ठीक है। तो ये क्यों होगा, ये ड्यू टू आर्मेचर रिएक्शन का इफेक्ट होगा और इसे हम रिप्रेजेंट करेंगे J I A X A. Clear होगा यहाँ पे। अगेन सेम इस बार भी हमने क्या करा है, इस बार भी जो हम लोग इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इस बार भी देखो हम लोग जिसको रिप्रेजेंट करेंगे, क्योंकि आर्मेचर रिएक्शन अगेन एक फ्लक्स का पार्ट है, तो इस बार हम लोग इसे भी एक्स से रिप्रेजेंट करेंगे। क्यों? क्योंकि armature reaction is basically the effect of armature flux over field flux, यानी कि आर्मेचर का फ्लक्स फील्ड फ्लक्स को कैसे अफेक्ट कर रहा है, यही तो आर्मेचर रिएक्शन होता है। तो इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, इस पार्ट में भी आर्मेचर रिएक्शन का जब ड्रॉप का इफेक्ट, जो आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप होगा वो अगेन ड्यू टू एक, हम लोग उसको एक इंडक्टर की तरह दिखाएंगे, क्योंकि फ्लक्स है तो इसीलिए इंडक्टर आएगा, यहाँ पे इंडक्टेंस लेंगे, तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, रिएक्टेंस लिखा हुआ है एक्स ए। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो this one is X A and this one is X L, ठीक है। नाउ एक बड़ी खास बात आती है, ये चीजें वैसे मैंने पहले भी कवर की थी, अब इसकी थोड़ी एनालिसिस कर लेते हैं। तो देखो अगर इन दो की ड्रॉप की बात की जाए, यानी कि I A R A and I X L, यानी लीकेज की वजह से और आर्मेचर वाइंडिंग, ये दोनों के दोनों क्या आते हैं, डिपेंड्स ऑन लोड। ये किस पे डिपेंड करेंगे, डिपेंड्स ऑन लोड, यानी कि ये आपके लोड पे डिपेंड करेंगे। अब लोड क्या होता है भाई, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए मैंने बताया, अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, इंजीनियर हो और आप अगर डील कर रहे हो सोर्स साइड से, यानी कि ऐसा मशीन से जिसका आउटपुट इलेक्ट्रिकल पावर है, ठीक है, जैसे कि जनरेटर हो गया, ट्रांसफार्मर हो गया, तो किसी भी अगर आप सोर्स साइड से डील कर रहे हो जिसका आउटपुट इलेक्ट्रिक पावर है, तो उसके लिए लोड क्या होगा, उसके लिए लोड होगा करंट।
तो देखो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग कि ये जो दोनों के दोनों लॉसेज हैं ये लोड पे डिपेंड होंगे, यानी कि करंट पे डिपेंड करेंगे। जबकि ये जो स्पेशल टाइप का है आर्मेचर रिएक्शन जो कर वजह से जो ड्रॉप है, ये इसकी खास बात क्या है, ये डिपेंड करेगा, डिपेंड्स ऑन किस पे डिपेंड करेगा, एक तो लोड पे डिपेंड करेगा कि लोड कितना है, ठीक है, एंड लोड पावर फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट, यानी कि ये डिपेंड करेगा लोड पे भी और लोड के बिहेवियर पे भी, यानी कि लोड का पावर फैक्टर कैसा है, ठीक है, बात समझ में आ रही। तो अगर जैसे कभी कभी पूछ लिया जाता है आपसे, वाइवा में पूछा जा सकता है कि तीन तरीके के वोल्टेज ड्रॉप होते हैं alternator में, तो उनमें से कौन से लोड डिपेंडेंट है और कौन से power factor, load power factor dependent है। तो जो लोड डिपेंडेंट लॉसेज है, ओनली लोड डिपेंडेंट लॉसेज है, वो कौन कौन से हैं, आर्मेचर वाइंडिंग का रेजिस्टेंस की वजह से वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है और लीकेज फ्लक्स से जो ड्रॉप हो रहा है, ये दोनों के दोनों लोड डिपेंडेंट है। जबकि अगर बात करते हैं आर्मेचर रिएक्शन की, तो ये लोड पे भी डिपेंड करता है और लोड के पावर फैक्टर पे, यानी कि अगर आप लोड बढ़ाओगे तो आर्मेचर रिएक्शन बढ़ेगा। अब आर्मेचर रिएक्शन बढ़ेगा, ठीक है, ये एक आधा स्टेटमेंट है, लोड बढ़ाने पर आर्मेचर रिएक्शन बढ़ेगा, पर आर्मेचर रिएक्शन किस टाइप का होगा ये कैसे पता करेंगे, तो किस टाइप का आर्मेचर रिएक्शन होगा, it depends on their power factor. अगर पावर फैक्टर लैगिंग है तो आपका डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट होगा, अगर मान लेते हैं यूनिटी पावर फैक्टर का है तो क्रॉस होगा, और अगर लीडिंग पावर फैक्टर का लोड है तो वहां पे क्या होगा, मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट होगा, ठीक है। तो आई ओ बी समझ में आ गई। तो तीन तरीके के लॉसेज हो गए, वोल्टेज ड्रॉप, सॉरी तीन तरीके के वोल्टेज ड्रॉप हो गए, क्लियर। Now अगर मैं बात करता हूं इनकी पॉसिबल वैल्यूज की, यानी कि ये तो हो गई एक आ, कह सकते हैं हम फॉर्मूला बता दिया मैंने। अगर हम बात करते हैं पॉसिबल वैल्यूज, ठीक है, तो पॉसिबल वैल्यूज क्या क्या पॉसिबल वैल्यूज हो सकती हैं, ठीक है। तो पॉसिबल वैल्यूज आपके लिए अगर मैं बात करता हूं आई ए आर ए की, ठीक है, अगर हम बात करते हैं सबसे पहले आई ए आर ए, एक हमारे पास ये वोल्टेज ड्रॉप था, तो इसकी जो लगभग लगभग वैल्यू होती है वो zero point zero one per unit होती है, ठीक है। हल्का सा मैं आपको बता दूं, ठीक है, तो पी यू का क्या मतलब है, पी यू का मतलब है यहाँ पे पर यूनिट, ठीक है। इसके बारे में हल्का सा मैं आपको ब्रीफ दे दे रहा हूँ, वैसे ही आपका टॉपिक मतलब पावर सिस्टम का मेन टॉपिक है और वहाँ पे एक पूरी एक चैप्टर पढ़ते हो आप लोग पर यूनिट पे। हल्का सा ब्रीफ अगर मैं आपको दूं तो जैसे कि वन डजन होता है, वन डजन, ठीक है, तो वन डजन में क्या होता है, twelve quantities twelve unit included होती हैं, यानी कि ट्वेल्व यूनिट्स को हम लोग क्या कहते हैं, एक डजन कहते हैं, ठीक है। उसी तरीके से क्या होता है कि कभी कभी हम लोग क्यों ऐसा करते हैं, वन डजन क्यों कहते हैं, क्योंकि अगर आपसे कहा जाए twenty four, for example twenty four oranges ले आओ, ठीक है, तो ये एक अजीब सा टर्म है, इसकी जगह अगर ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, अगर मैं इसे सिंप्लीफाई करूं तो मैं कह दूंगा two dozen two dozen orange ले आओ, ठीक है। तो टू डजन ऑरेंज से क्या हो गया, अब आपको केवल दो याद रखना है, ठीक है। चौबीस संतरे से अच्छा है आप दो डजन याद रखो और दो डजन के हिसाब से आप कैलकुलेट कर लोगे वहां पे जाके। तो ये इस बेसिकली जो हम लोग यूनिट जितनी भी बनाते हैं तो वो सिंप्लीफाई करने के लिए बनाया जाता है इक्वेशन को। फॉर एग्जाम्पल इसी तरीके से जैसे आपसे कहा जाए वन थाउजेंड ग्राम, वन थाउजेंड ग्राम अगर आपसे कहा जाए तो ये याद रखना थोड़ा मुश्किल है, या मान लेते हैं अट्ठारह सौ ग्राम, अगर आपसे कहा जाए अट्ठारह सौ ग्राम तो इसको याद रखना मुश्किल है और कैलकुलेशंस काफ़ी मुश्किल हो जाएंगी, ठीक है। इसकी जगह हम लोग क्या करते हैं, अगर हम केजी में करते हैं तो वन पॉइंट एट केजी, ठीक हो। अब देखो तुमने क्या करा, एक दो तीन चार से दो क्वांटिटी रह गई, केवल दो यूनिट में आपका आ गया सिस्टम, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, आप सिंप्लीफाई करते हो। तो बेसिकली यही काम पर यूनिट का होता है। पर यूनिट में क्या करते हैं हम लोग, जब भी आप कोई चीज़ पर यूनिट में लेते हो तो उससे आप क्या करते हो, सिंप्लीफाई करते हो चीज़ों को, यानी कि आप क्या कर रहे हो, अपने सिस्टम को सिंप्लीफाई कर रहे हो, कैलकुलेशंस को आसान बनाने के लिए पर यूनिट सिस्टम का हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे पर यूनिट का क्या मतलब हुआ, तो देखो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूँ, अगर हम लोग हंड्रेड, एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, अगर हंड्रेड को हंड्रेड को रेफरेंस ले लेते हैं, अगर हंड्रेड को रेफरेंस ले लूँ मैं, ठीक है, तो भाई अगर मेरे पास टू हंड्रेड लिखा हुआ है तो टू हंड्रेड इस पर्टिकुलर रेफरेंस जिसे मैं रेफरेंस ले रहा हूँ, अगर मैंने हंड्रेड को रेफरेंस लिया तो हंड्रेड को मैं कह दूंगा वन पर यूनिट, ओके। ना अगर हंड्रेड को मैंने वन पर यूनिट कह दिया, टू हंड्रेड कितना कहूंगा, तो two hundred divide by hundred equal to कितना आ जाएगा, टू पर यूनिट। बिल्कुल इसी तरीके से जैसे मैंने बारह को रेफरेंस लिया था और एक डजन कह दिया था, तो चौबीस को क्या लिख सकता हूँ, टू डजन लिख सकता हूँ। उसी तरीके से क्या हुआ था, वन, अगर हंड्रेड को मैंने वन पर यूनिट कह दिया तो टू हंड्रेड को मैं क्या लिख सकता हूँ, टू पर यूनिट लिख सकता हूँ, ठीक है। तो इसी तरीके से इसी तरीके से हम लोगों ने क्या करा है, अगर मैं वोल्टेज को, अगर हम वोल्टेज को नॉर्मली जो वी पी टी है, जिसे हम कह रहे हैं वी पी टी, वी पी टी का जो वोल्टेज है, अगर मैं इसे रेफरेंस ले लूँ, इसे कह दूँ वन पर वन पर यूनिट, ठीक है। तो अगर वी पी टी तुम्हारा वन पर यूनिट है, यानी कि जो टर्मिनल पे मिलने वाला वोल्टेज अगर पर वन है, तो उसके कंपैरिजन में आई ए आर ए कितना होगा, जीरो पॉइंट जीरो वन होगा, ठीक है। यानी कि इसका क्या मतलब हुआ, अगर आपका टर्मिनल पे मिलने वाला वोल्टेज दो सौ है, ठीक है, और दो सौ को मैंने वन पर यूनिट कह दिया है, ठीक है, तो I R A कितना होगा, I R A आपका होगा, ठीक, I R A की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, तो वो मैंने लिखी है zero point zero per unit लिखी हुई है, यानी कि two hundred into zero point zero one, और वो कितना निकल के आ जाएगा तुम्हारा टू टू वोल्ट, ठीक है। तो बात समझ में आ गई। तो अगर अगर आपका वी पी टी हंड्रेड वोल्ट होता तो, तो I R A कितना हो जाता, दो वोल्ट के बराबर हो जाता। क्लियर हो गया यहाँ पे। अगर ये आपका हंड्रेड होता तो I R A कितना हो जाता, zero point zero one per unit का मतलब क्या हुआ, टू वोल्ट। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो I hope ये चीज समझ में आ गई होगी, बेसिक समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो पर यूनिट के ऊपर हम लोग कभी और डिटेल में चर्चा करेंगे, एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अगर आपको जरूरत है और कंफ्यूजन है आपके मन में पर यूनिट को लेके, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मुझे पता चलेगा कि इसकी आपको रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए मैं आपको सेपरेट वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। अभी मैंने जितना समझा सकता था, बेसिक आपको समझा सकता था, तो मैंने समझा दिया, एक मोटा मोटा समझा दिया कि पर यूनिट क्या होता है, ठीक है। तो अगर एग्जाम्पल के तौर पर भी यहाँ मैंने बता दिया, अगर टर्मिनल पे मिलने वाला वोल्टेज दो सौ वोल्ट है, ठीक है, और उसको मैंने वन पर यूनिट लिखा है, तो I R A zero point zero one का मतलब क्या हुआ, मल्टीप्लाई कर दो सिंपली, तो टू हंड्रेड को जीरो पॉइंट जीरो वन से मल्टीप्लाई करोगे तो टू वोल्ट, यानी कि दो वोल्ट, ठीक है। बात समझ में आ रही, ये जस्ट एग्जाम्पल था और चीज क्लियर हो गई होगी, ठीक। अच्छा, मैं यहाँ पे इसको रब कर देता हूँ, थोड़ा सा कंफ्यूजन, ताकि स्क्रीन थोड़ी साफ हो जाए।
ठीक है, इसको भी मैंने एक एग्जांपल के तौर पे लिया था, ठीक। तो खास बात क्या याद रखनी है कि मैं यहाँ पे जब पॉसिबल वैल्यूज की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे किसके रेफरेंस ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं वी पी टी को रेफरेंस ले रहा हूँ और उसको मैं ले रहा हूँ वन पर यूनिट, यानी कि वी पी टी की कुछ भी वैल्यू हो सकती है, छह सौ होगी तब भी उसको वन पर यूनिट लूंगा, जो भी मैं लूंगा उसको उससे मल्टीप्लाई कर दोगे आप। जब अगर आपको I R A की ओरिजिनल वैल्यू निकालनी है तो वी पी टी की जो ओरिजिनल वैल्यू आ रही है उससे मल्टीप्लाई करके आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो ये अगर वन अगर वी पी टी तुम्हारा यानी कि टर्मिनल में मिलने वाला वोल्टेज फेज वोल्टेज अगर वन पर यूनिट है तो भाई I R A कितना zero point zero one. Okay, now second quantity चलते हैं। सेकंड क्वांटिटी तुम्हारा I A X L leakage कितना होगा, तो इसकी लगभग लगभग वैल्यू होती है zero point one five per unit होती है, ठीक है, ये भी काफी कम है, ठीक है। Now third one I A X L I A X A, ठीक है, आर्मेचर रिएक्शन की वजह से वोल्टेज ड्रॉप, इसकी जो वैल्यू होती है वो zero point zero point eight four per unit होती है। नाउ ये बात समझ में आ रही है, देखो जीरो पॉइंट एट फोर का मतलब बहुत हाई वोल्टेज हुआ, ठीक है। तो यहाँ से एक खास बात क्या सीखने को मिलती है, यानी कि अगर मैं इनको कंपैरिजन करूं तो अगर इन दोनों को कंपेयर करता हूं, इन दोनों को पर्टिकुलर कंपेयर करता हूं, ठीक है, तो ये क्या है, अगर इन दोनों को मैं कंबाइन कर दूं, यानी कि voltage drop due to I A R A और आई ए एक्स एल, इसको अगर मैं इसके साथ कंपेयर करता हूं आई ए एक्स ए के, तो हम कह सकते हैं कि भाई क्या होगा, नेग्लिजिबल है, यानी कि ये दोनों मिल के भी आई ए एक्स ए से बहुत छोटे हैं, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ कि voltage drop V drop V drop due to armature reaction ये बहुत ज्यादा होता है as compare to V drop due to V drop due to resistance, winding resistance plus V drop due to हम कह सकते हैं leakage, V drop due to leakage. Clear हो रहा है, बात समझ में आ रही? जैसे कि for example this one is the, ये अगर इस पर्टिकुलर की बात करें तो this one is the V drop V drop due to resistance, this one is V drop due to leakage and this one is V drop due to armature reaction, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं इस पर्टिकुलर पार्ट की, तो अगर V drop due to armature reaction तो देख सकते हो जीरो पॉइंट एट फोर। तो अगर हम इन दोनों को सम भी कर दें, यानी कि रेजिस्टेंस की वजह से जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है और लीकेज की वजह से, इन दोनों को मिला के भी अगर हम कंपेयर करें आर्मेचर रिएक्शन से, तो देखो बहुत ज्यादा है आर्मेचर रिएक्शन, यानी कि आर्मेचर रिएक्शन के टर्म्स में हम इन दोनों को नेग्लिजिबल ले सकते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पे, ये चीज समझ में आ गई होगी, इतनी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए I hope, ठीक है। नाउ अगर हम क्या करते हैं, एक और चीज ले लेते हैं, अगर हम इन दोनों को कंबाइन करते हैं, देखो आपको जानते हो, ये मैंने पुराने लेक्चर में बताया था कि जो हमारे पास, अगर मैं क्वेश्चन को रिवाइज कराऊं आपको, आपको पता होगा एक्सेल लीकेज की वजह से रिएक्टेंस होता है प्लस आर्मेचर का जो रिएक्टेंस होता है, इनको अगर मिला के लिख दें तो उसे एक्सेस कह सकते हैं। This is access क्या होता है, सिंक्रोनस रिएक्टेंस होता है, ये बात जानते हो। This one is X S synchronous reactance. तो ये जो सिंक्रोनस रिएक्टेंस होता है, अगर हम इसको ले लें, यानी कि we drop, यानी कि अगर हम लोग क्या करें, इन दोनों को कंबाइन कर देते हैं, यहां से लिख लेता हूं, अगर हम इन दोनों को कंबाइन कर देते हैं लीकेज की वजह से V drop due to leakage and V drop due to armature reaction, तो इसे हम कह सकते हैं, इन दोनों कंबाइन करके कह सकते हैं V drop due to X S ठीक है, सिंक्रोनस रिएक्टेंस, तो we drop अगर हम ले लेते हैं सिंक्रोनस रिएक्टेंस का और इसे कंपेयर करते हैं V drop due to resistance इसके साथ, तो अगर इसके साथ कंपेयर करोगे तो ये बहुत बहुत ज्यादा हो जाएगा as compare to the V drop due to resistance. Clear हो रहा है? यानी कि अगर हम इन दोनों कंपेयर करते हैं voltage drop due to reactance, synchronous reactance और voltage drop due to resistance, तो ऐसे केस में हम लोग क्या, ये जो V drop due to resistance है ये क्या नेग्लिजिबल, देखो जीरो पॉइंट जीरो वन मतलब लगभग लगभग जीरो के बराबर है। तो अगर हम लोग ये पर्टिकुलर केस को देखें तो हम लोग V drop due to resistance को क्या कर सकते हैं, निग्लेक्ट कर सकते हैं। यानी कि इस वाली क्वांटिटी को हम लोग क्या करा जा सकता है, अगर इन तीनों को देखते हो और इन दोनों कंबाइन कर दो, यानी कि एक्सेस ले लो, तो ऐसे केस में V drop due to resistance को हम लोग क्या कर सकते हैं, निग्लेक्ट कर सकते हैं, निग्लेक्ट कर सकते हैं। इसीलिए बहुत बार आपने देखा होगा कई सारी स्टैंडर्ड बुक्स में या कभी कभी कैलकुलेशन के तौर पे हम लोग I R A को जीरो की तरह ट्रीट करते हैं, नेग्लिजिबल लेते हैं या हटा देते हैं पिक्चर से, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया होगा, पॉसिबल वैल्यूज दिमाग में क्लियर हो गए। हमेशा याद रखना, अगर मान लेते हैं कभी आपको क्वेश्चन दिया है और न्यूमेरिकल में तुम्हें कंफ्यूजन हो रहा है कि भाई ये I R A है या आई एक्स एस है या आई एक्स एल है, तो आप सिंपली क्या करो, ये जो मैंने आपको वैल्यूज दी इनको रेफरेंस की तरह दिमाग में याद रखो और इससे कंपेयर कर लो। तो जो सबसे कम वोल्टेज ड्रॉप दिया होगा वो ड्यू टू रेजिस्टेंस होगा, उसके बाद ड्यू टू लीकेज होगा, और सबसे ज्यादा जो वोल्टेज ड्रॉप होगा वो ड्यू टू आर्मेचर रिएक्शन होगा। क्लियर हो गया? यहाँ पे यहाँ पे मैंने क्लोज कर देता हूँ ये टॉपिक, इतना क्लियर हो गया। आगे चलते हैं। नाउ अब हम लोग बनाते हैं equivalent circuit. तो ठीक है, हम लोग इसको लिख लेते हैं, हैशटैग हमारा टॉपिक है इक्विवेलेंट equivalent circuit है, ठीक है, equivalent circuit. Okay, now equivalent circuit बनाना है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट वन जो हम लोग का काम होगा कि सबसे पहले यहाँ पे एक ए सी वोल्टेज जनरेट होगा, ई पी फेज वोल्टेज की बात कर रहा हूँ, ई पी जनरेट होगा, ठीक है, और ये जो ई पी होगा इस तरीके से। नाउ जब यहाँ पे ये इस तरीके से होगा, अब सबसे पहले आर्मेचर रिएक्शन होगा, तो this one is J X A armature reactance, ठीक है। Then इसके बाद ये कंटिन्यूस चलेंगे, then there is the winding resistance, armature winding resistance R A, and there is some leakage, it is X L, J X L, ठीक है, कुछ लीकेज रिएक्टेंस ड्रॉप होगा, ठीक है। एंड then finally हमें क्या मिलेगा, फाइनली लास्ट में हम लोग को मिलेगा, यहाँ पे लगा होगा हमारे पास लोड, हम लगा सकते हैं, कोई भी लोड कनेक्ट कर सकते हो। जब लोड कनेक्ट करोगे, जैसे ही आप लोड कनेक्ट करोगे तो तुरंत ही क्या होगा, एक करंट फ्लो करने लगेगी I A, this one is the armature current, ठीक है। और यहाँ लोड के अक्रॉस जो तुम्हें वोल्टेज मिलेगा, this one is the V B T, हमें एक फेज वोल्टेज टर्मिनल पे मिलेगा वी बी टी के रूप में। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो this one is your equivalent circuit, यानी कि अगर हम बात करते हैं alternator के equivalent circuit की तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। अगर इसको सिंप्लीफाई करा जाए, फर्दर सिंप्लीफाई करें तो देखो सिंप्लीफिकेशन क्या क्या पॉसिबल है। तो ये जो पर्टिकुलर पार्ट देख रहे हो, ठीक है, ये जो पर्टिकुलर पार्ट आप देख रहे हो, अगर इसको हम लोग क्या करें, इसको इधर शिफ्ट कर दें और इसको इधर शिफ्ट कर दें तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। यानी कि मैं जो कह रहा हूँ केवल इस पर्टिकुलर पार्ट को अगर बना रहा हूँ तो this one is E P, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस कर देता हूँ आर ए, ठीक है, and this one is J X A and this one is J X L, ठीक है, and this one is load. यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, वी पी टी मिल रहा है, वी पी टी, ठीक है। तो देखो अब अगर हम बात करते हैं, अगर इस तरीके की हमने शिफ्टिंग कर दी, क्योंकि सब सीरीज में देखो जे एक्स ए भी सीरीज में, आर ए भी सीरीज में, जे एक्स एल भी सीरीज में, तो हम लोग आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक बात याद रखना, ये वाला जो है ये प्राइम equivalent circuit है, और ये जो मैं बताने जा रहा हूँ ये क्या है तुम्हारा मॉडिफाइड है, या कह सकते हैं सिंप्लीफाइड सर्किट है। सिंप्लीफाई कर रहा हूँ मैं थोड़ा सा इसको, तो सिंप्लीफाई कर देते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर पार्ट है इसको अगर हम लोग एक साथ लिख दें, तो अभी मैंने आपको बताया था पीछे, पहले भी बता चुका हूँ, एक्स ए और एक्स एल इनको मिला के हम क्या कह सकते हैं, हम इसे कह सकते हैं जे एक्स एस कह सकते हैं, सिंक्रोनस रिएक्टेंस कह सकते हैं। तो अगर हम सिंक्रोनस रिएक्टेंस के टर्म में लिखेंगे तो this one is हमारे पास ई पी है, फेज इंड्यूस वोल्टेज, ठीक है, and this one is resistance R A and this one is एक सिंगल हम लिख सकते हैं जे एक्स एस लिख सकता हूं मैं, और यहाँ पे डायरेक्टली क्या कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पे हम लोग वी पी टी, यहाँ पे हमें टर्मिनल वोल्टेज मिल जाएगा। तो ये सिंप्लीफाइड हो गया, यानी कि ये हो गया equivalent circuit, ये हो गया तुम्हारा equivalent equivalent circuit in terms of in terms of X S synchronous reactance, ठीक है। इसे कंप्लीट कर देता हूँ वरना कई लोग कंफ्यूजन हो जाएगा आपको, ठीक है। This one is the, तो ये हो गया equivalent circuit in terms of X S, clear हो गया यहाँ पे ना। और फर्दर मॉडिफिकेशन करते हैं तो ये है तुम्हारा सिंप्लीफिकेशन है, ये हमने करा इसे सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफाई वन। Now एक और सिंप्लीफिकेशन कर सकते हैं, तो हम करेंगे सिंप्लीफाई सिंप्लीफाई टू, ठीक है। Now simplify to में क्या करेंगे, अब देखो ये भी मैंने तुम्हें पीछे बताया था, पुराने लेक्चर्स में हम लोग कवर कर चुके हैं कि R A plus J X S, ठीक है, ये याद होगा आपको पुराना लेक्चर अगर मेरा देखा होगा आपने, ठीक है, जिसमें मैंने बताया था, ठीक, तो उसमें मैंने बताया था आपको R A plus J X S क्या होता है, यानी कि हम लोग क्या कह सकते हैं इसे जेड एस कहते हैं, सिंक्रोनस इंपिडेंस, जहां पे जेड एस की वैल्यू कितनी होती है सिंक्रोनस इंपिडेंस की, R A plus J X S, synchronous reactance होता है, ठीक है। तो अगर हम लोग जेड एस के टर्म में अपना equivalent circuit बनाए तो कैसा दिखेगा, तो अगेन हमने इंड्यूस कराया वोल्टेज ई पी, ठीक है, फेज वोल्टेज, now ये हो गया, ठीक है। एंड यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, सिंपली हमें यहाँ पे कंबाइंड मिलेगा, यानी कि हम इसे लिख सकते हैं यहाँ पे Z S, this one is Z S, synchronous impedance Z S, and finally हमें क्या मिलेगा आउटपुट में, यहाँ पे हमें मिलेगा वी पी टी, ठीक है, ये मिलेगा आपको वी पी टी। तो this one is the equivalent circuit, ये हमारा हो गया इक्विवेलेंट, इसको हम लिख सकते हैं equivalent circuit in terms of equivalent circuit in in terms of synchronous impedance, ठीक है, सिंक्रोनस इंपिडेंस, ओके। तो ये चीज क्लियर हो गई होगी, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, I hope चीज समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो ये हो गया in terms of synchronous reactance X S and this one is in terms of synchronous impedance, ठीक है। तो this one is synchronous impedance के टर्म्स में हो गया। नाउ ये हो गया। अच्छा, कभी कभी हम लोग क्या करते हैं, मैंने आपको पीछे भी बताया था, अगर इसको और सिंप्लीफाई कर सकता हूं मैं, हाँ एक सिंप्लीफिकेशन और होता है जिस पर न्यूमेरिकल्स करे जाते हैं, उसको भी समझ लो, काफी मैं यूज करूंगा उसको। तो ये एक सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफाई मैं कर रहा हूं इसको फोर्थ, ठीक है, सेकंड करा, थर्ड करा, now this one is simplify four. अब इसके लिए हम लोग क्या कह सकते हैं, तो इसको जरा समझ लेते हैं भाई। देखो नए सर्किट बना लेते हैं आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमारे पास ये बनाया मैंने ई पी जो इंड्यूस वोल्टेज है, phase voltage, this one is resistance R A and this one is हम कह सकते हैं J X S synchronous reactance, ठीक है, and this one is the V P T, यहाँ पे हमें वी पी टी मिलेगा। ओके, अब देखो मैंने अभी तुम्हें पीछे बताया कि सिंक्रोनस रिएक्टेंस एक्स एस की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, वो बहुत बहुत ज्यादा होगी as compare to R A. देखो यहाँ पे दिखाया है, मैंने बताया था ये चीज कि जो आर ए की जो वैल्यू है I R A, देखो voltage drop due to I R A वो कितना है, बहुत बहुत कम है as compare to the voltage drop due to X L plus X A, ठीक है। यानी कि इन दोनों को एड अप कर दो तो zero point one five plus zero point eight four, इन दोनों को एड अप करोगे तो क्लोज टू वन आ गया, समझ लो, यानी कितना ज्यादा वोल्टेज ड्रॉप है as compare to I R A. तो क्यों ऐसा है, क्योंकि रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत कम होती है, तो इसीलिए क्या होता है कभी कभी हम लोग क्या करते हैं सर्किट को सिंप्लीफाई करने के लिए in comparison to J X S, यानी कि सिंक्रोनस रिएक्टेंस कंपैरिजन में आर ए बहुत कम है, तो इसीलिए इसे क्या करते हैं, इसे हम लोग निग्लेक्ट कर देते हैं, निग्लेक्ट कर देते हैं। और जब आप इसे नेग्लेक्ट कर दोगे तो हमारे पास जो फाइनली हम सिंप्लीफाई फोर जो सर्किट बना रहा हूँ इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करा जाता है न्यूमेरिकल्स में, गेट में बहुत क्वेश्चंस आते हैं उसमें डायरेक्टली यहाँ पे आपका जे एक्स एस दे रखा होगा एंड then finally यहाँ पे आपका वी पी टी मिल रहा होगा, ठीक है, वी पी टी यहाँ पे वोल्टेज मिल रहा होगा and this one is your final यानी कि simplify four circuit. Okay, clear हो गया यहाँ पे। तो this one is fourth simplification circuit. तो चार equivalent circuit बनाए मैंने। सबसे पहले ये हो गया फुल फ्लेज सर्किट हो गया, यानी कि अगर आपको पेपर में सर्किट बनाने को आता है equivalent circuit तो आप ये वाला सर्किट बनाएंगे। ना अगर न्यूमेरिकल आते हैं तो न्यूमेरिकल में जैसा आपको डाटा दे रख डाटा दे रखा है, अगर आपको मान लेते हैं एक्स ए एक्स एल सब कुछ दिया हुआ है तो आप ये वाला सर्किट ही यूज करें। अगर आपको क्या दे रखा है, केवल एक्सेस दे रखा है और आर ए दे रखा है तो ये वाला equivalent circuit यूज करें। अगर आपको इंपिडेंस दे रखा है तो थर्ड सिंप्लीफिकेशन सर्किट यूज करें और then finally आपको फोर्थ सिंप्लीफिकेशन सर्किट यूज करना चाहिए, ठीक है। ओके, ये चीज़ क्लियर हो गई। बल्कि ये वाला सिंप्लीफिकेशन वन था, ये सिंप्लीफिकेशन टू था, तो इसको करेक्ट कर लेना, ये थर्ड सिंप्लीफिकेशन है, ठीक है। This one is the third simplify circuit. तो अगर आपको केवल रिएक्टेंस दे रखा है, अगर ये लिखा हुआ है कि नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस है, तो ऐसे केस में आप कौन सा equivalent circuit यूज करेंगे, fourth simplification third simplification circuit use करेंगे जो मैंने बनाया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज क्लियर हो गई होगी, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मैंने सारे आपके कवर कर दिए हैं लगभग लगभग, क्लियर हो गया। नाउ आने वाले लेक्चर के अंदर हम लोग phasor diagram ड्रॉ करेंगे और वहां सीखेंगे, ठीक है। अच्छा, एक चीज और मैं आपको बता दूं, एक और खास बात है जो मैं आपको इंक्लूड कर देता हूं यहाँ पे। यहाँ तक का इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये equivalent circuit आपका ड्रॉ हो गया, ये on the basis of equation जो मैंने लिखी थी उसके बेसिस पे बनाया है, और वो इक्वेशन मैंने पुराने लेक्चर में लिखी थी आपके लिए, ठीक है। इस लेक्चर में भी मैं आपको एक बार वो इक्वेशन बना दे रहा हूँ, मैंने पीछे लेक्चर आपने वैसे देख रखा होगा। तो ये जो सारे के सारे equivalent circuit बनाए गए हैं ये ऑन the basis of ये इक्वेशन जो आपके सामने है कि ई पी इक्वल टू कितना होता है, वी पी टी होगा plus V drop due to R A, ठीक है, रेजिस्टेंस के कारण ड्रॉप होगा, plus V drop due to X L leakage के कारण, plus V drop due to X A, ठीक है। और ये पीछे इक्वेशन आपको याद होगा मैंने लिखी थी वी पी टी प्लस, इसको हम क्या लिखेंगे, I A R A plus J I A X L plus J I A X A, ठीक है। तो इसके बेसिस पे मैंने equivalent circuit अपना पूरा जो बनाया है, जो आपके सामने equivalent circuit अभी हमने देखे, वो सारे के सारे equivalent circuit जो है इस पर्टिकुलर इक्वेशन से हमने ड्रॉ करे हैं, ठीक है। ये इक्वेशन ये मैंने ऑलरेडी पीछे वाले लेक्चर में आपको समझा रखी है, अगर नहीं देखा है तो पीछे से लेक्चर आप देखते हैं, then आपको समझना बड़ा आसान हो जाएगा। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो these are the following कह सकते हैं हम लोग इक्वेशन हो गई, ये हमारी मेन इक्वेशन है जिसकी वजह से मेन इक्वेशन, और इसी के बेसिस पे हमने क्या करा है, अपना equivalent circuit ड्रॉ करा है, ठीक है। नाउ इस लेक्चर को कंक्लूड कर देता हूँ। तो अगर फिर भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है। आने वाले लेक्चर के अंदर हम लोग phasor diagram ड्रॉ करेंगे। ये जो लास्ट मैंने इक्वेशन लिखी बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसी इक्वेशन से आप लोगों ने इसी इक्वेशन से हमने क्या करा है, equivalent circuit ड्रॉ करे हैं। ये तीन जो तीनों मैंने सिंप्लीफाई करके बताए, और यही इक्वेशन का इस्तेमाल जो है मैं फाइनली आगे चल के phasor diagram को ड्रॉ करने में करूंगा। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हैं।